हलो स्टुडेंट्स ध्यान से देखिए अगर मैं जिनरेट इमेज पर क्लिक करूंगा तो आटमेटिक ये जो डिजाइन इसका स्क्रेंशॉट आपके सिस्टम में शेव हो जाएगा शीखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दीजिए जब भी भी हमें वेब पेज का स्केंशॉट लेना होता है हम एक लाइब्रेडी इस्तमाल करते हैं एच्टीमल टू कैनवास आप गूगल पे सर्च करके फॉर्स लिंक पे क्लिक करो और जो एच् आप वेब इंस्टिट्यूट के वेब साइट पर जरूर आएगा और शॉफ्ट इंजिनिरिंग पे क्लिक करके हमारे ओनलाइन कोर्स के बारे में सारी इंफॉर्मेशन को जरूर प्राप्त कीजिएगा क्योंकि ये काफी बेनिफीशियल है और इसमें जो भी लेंग्विज आप पड़ते हो सभी में सिर्फ प्रोजेक्स ही आपको करवाय जाते हैं जब आप वेब साइट पर विजिट कर लोगे तो उसके बाद हैड एलिमेंट के अंदर आप स्क्रिप्ट को शुरू करोगे और इस रसी के वैल्यू में आप डिफाइन कर दोगे html2canvas.js इसको व तो सबसे पहले हमें अपने html पेज में इस फाइल को लिंक करना जो js format में हमने डाउनलोड किया है तो लिंक करने के लिए मैंने script के src का वैल्यू डिफाइन कर दिया html2canvas.js अब आपको decide करना है कि किसका screenshot चाहिए आपको जिसका screenshot लेना है वो design आप html और css के पेर किया अब आप इसमें कुछ भी id के value define कर दो जैसे मैंने page id value define कर दिया जब id value define हो जाय तो simply body जहां पे बंद हो आपका उसके ठीक पहले script track को शुरू करके बंद करेंगे जिसका screenshot लेना है आपको पहलो उसे किसी variable में रखेंगे जैसे हमें इस div का screenshot लेना है तो id value देख यह क्या है page मैं variable create कर लेता हूँ page के नाम से यह इस्तमाल करता हूँ document.get element by id और इस तरह से page को select करता हूँ तो जिसका screenshot लेना है उसी को आप variable में रखोगे जब आप variable में रख लोगे तो उसके बाद आप एक method call कर दोगे html to canvas इसमें आप उस element को pass करोगे जिसको आपने variable मे store किया है यानि कि जिसका screenshot लेना है आप उसके variable को इसमें पास करोगे और उसके बाद आप इसमें then method को apply करके देन के अंदर एक function यहाँ पर define करोगे इसका मतलब यह हुआ कि जब html to canvas library के अंदर आपका वो element load हो जाएगा तो क्या होना चाहिए यह चीज़ define करने के लिए हम जो भी काम करना इस element पे उस काम को करने के लिए हम में इसका canvas receive करना होगा canvas receive करने के लिए आप इस function में कोई भी parameter देदो जैसे मैंने result नाम से parameter दिया अब आपको decide करना है कि image आपको jpg में convert करना या png या gif में ये करने के लिए simply आप result में to data url method को pass करेंगे और और यहाँ अब आप meme type define कर देंगे अगर jpg में photo चाहिए तो यहाँ लिखेंगे jpg अगर png में चाहिए तो यहाँ लिखेंगे png तो generally यहाँ पे आपको एक url मिल चाहेगा जिससे आप अपने generated photo को access कर सकते हो या download कर सकते हो मैं चाहता हूँ download हो जायतो इसके लिए मुझे एक anchor tag create करन अब जिसे download करवान है वो anchor tag href के value में set के जिए जिसे download करवान है ध्यान से देखिए वो इस variable में है मैंने यहाँ set कर दिया अब आपको define करने यह किस नाम से download होगा यह define करने के लिए आप anchor tag में download attribute का इस्तमाल करेंगे और यहाँ पे आप कोई भी नाम define कर देंगे अपने file क जैसे मैंने define कर दिया यह जो file है वो sample.jpg के नाम से download होगा अब यहाँ anchor tag करियेट हुआ और download attribute का value set हो गया लेकिन download तब होगा जब आप anchor tag पे automatically click करवाओगे तो anchor tag पे automatically click करवाने के लिए मैंने anchor tag में click method को pass कर दिया अब आपको define करना है कि यह demo function कब execute करेंगा simply मैं एक button tag create कर लेता हूँ और इसमें write कर देता हूँ test यहाँ मैं on click event को pass करूँगा और demo function को call कर दूँगा ऐसा करने से जब मैं इस button पे click करूँगा तो यह function call होगा जिसकी वज़ा से हमारे webpage का screen shot user के system में ही download हो जाएगा यह देखिए welcome written है मैंने test पे click किया ध्यान से देखे sample.jpg download हो गया अगर मैं इसको open करूँगा तो यह देखिए screen shot मिल गया हमें welcome का वैसे ही आप जो design create करना चाहते हो आप create कर लो automatic आपको उसका screenshot मिल जाएगा वैसे ही हर वीडियो देखना चाहते हैं इससे भी बड़ा बड़ा project करना चाहते हैं तो हमारे executive को call कीजिए contact us पे click करके या soft engineering पे click करके सारी information को जरूर प्राप्त कीजिए वैप institute के वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद